Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो गाइज़ ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर फिफ्टीन है। अगर अभी तक आप लोगों ने इस सीरीज़ के प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं तो पहले आप वो देख लीजिए सो that आपको कहानी अच्छे से समझ में आए। साथ ही दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। पार्ट के स्टार्ट में क्वीन को ऑफिसर कॉन्ग से पता चलता है कि प्रिंसेस हेयोंग और एक एडिटर वापस में मिलते हैं। ये उनका वही एडिटर दोस्त था। अब क्वीन को सब पता चल जाता है, शायद इन सारी न्यूज़ स्कैंडल्स के पीछे प्रिंसेस हेयोंग का ही हाथ था। उन्हें साथ में और भी पिक्चर्स मिलती हैं जिसमें मिन्यूरी उनके साथ थी और यहाँ पे क्वीन बोलती हैं कि इस लड़की का भी पता लगाया जाए कि इसका क्या रिलेशन है प्रिंसेस हेयोंग के साथ। वो ऑफिसर कॉन्ग से कहती हैं कि इस बात का ध्यान रखा जाए, अगर प्रिंस और इस लड़की का कोई भी स्कैंडल और होता है तो प्रिंस के लिए बहुत बुरा साबित होगा। वहीं दूसरी तरफ शिनचाई ने लेडी चोई को बैठाया हुआ था। वो उनसे अपनी ही कहानी अपनी दोस्त की कहानी बना के बता रही थी कि उसकी दोस्त एक लड़के को पसंद करती है, पर वो लड़का पहले किसी और को पसंद करता था। क्या उसकी दोस्त को बीच से हट जाना चाहिए? लेडी चोई बोलती है कि आपकी दोस्त इस लड़के को पसंद करती है। शिनचाई हाँ बोलती है। लेडी चोई बोलती है फिर आपको अपने दिल की सुननी चाहिए क्राउन प्रिंसेस। शिनचाई बोलती है मैं अपनी बात नहीं कर रही हूँ, मैं मेरे दोस्त की बात कर रही हूँ। पर यहाँ पे शिनचाई का झूठ पकड़ा गया था और अब वो शर्मिंदा महसूस कर रही थी। इसी तरफ लीशन गया था मिन्यूरी से मिलने के लिए। उसे जाकर के कहता है कि तुम मुझसे इतनी नफरत करती हो जो तुमने ये कदम उठाया। मिन्यूरी तो उसे अलग ही कहानी सुनाने लगी थी, रोमियो जूलियट और उसके पहले प्यार की कहानी सुनाने के बाद वो लीशन से बोलती है क्यों रोमियो, तुम्हारा प्यार इतना खोखला था कि तुम मुझे भूल गए, जूलियट के पास चले गए। लीशन जवाब में सिर्फ सॉरी बोलता है और वहाँ से चला जाता है। घर में शिनचाई सोच सोच के काफ़ी परेशान थी। वो लीशन के रूम के बाहर जाती है तो लीशन को परेशान देख के वहाँ से जाने लगती है। दूसरी तरफ प्रिंसेस हेयोंग मिन्यूरी से मिलने के लिए तैयार हो रही थी। वो यूल से भी कहती हैं साथ चलने के लिए और वो ये चीज़ साफ कर रही थी कि वो मिन्यूरी को अभी भी एज ए कार्ड ही यूज़ करने वाली हैं। यूल मना करता है किसी और को इतने कम देने के लिए। यूल कहता है वो मूड में नहीं है वहाँ जाने के और उसके बाद वो उसकी मॉम को मना करके चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ शिनचाई मिन्यूरी से मिलने के लिए गई थी, पर मिन्यूरी तो इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाह रही थी। वहीं दूसरी तरफ क्वीन को पता चलता है कि मिन्यूरी ने सुसाइड अटेम्प्ट करने की कोशिश की है। वो शॉक हो जाती हैं। वहीं प्रिंसेस म्यूंग भी बैठी हुई थी। म्यूंग अपनी मॉम को सब कुछ बता देती है कि मिन्यूरी लीशन की एक्स थी और लीशन को उसने रिजेक्ट कर दिया था। वो पुअर फैमिली से थी और बैले डांस में ही आगे बढ़ना चाह रही थी। अब क्वीन और घबरा गई थी लीशन के लिए और वो चाह रही थी कि ये मामला बिल्कुल भी आगे ना बढ़े। वहीं दूसरी तरफ प्रिंसेस हेयोंग पहुंच गई थी अपना काम करने के लिए मिन्यूरी के पास। वो उसके बहुत अच्छे तरीके से कान भर रही थी। दूसरी तरफ शिनचाई लीशन के रूम में जाके उसके बराबर में बैठ जाती है। लीशन कहता है कहो क्या कहना है। शिनचाई बोलती है कल तुम मिन्यूरी से मिलने के लिए गए थे। लीशन जवाब नहीं देता तो शिनचाई बोलती है मुझे पता है, इवन आज मैं भी उससे मिलने के लिए गई थी। लीशन गुस्सा होकर कहता है कि तुम उसके पास मिलने के लिए क्यों गई थी, ये तुम्हारा काम नहीं है। वो जाने लगा था तो शिनचाई बोलती है मुझसे गुस्सा क्यों हो। लीशन बोलता है क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम इन फालतू की चीज़ों में परेशान हो। वहीं अब नेक्स्ट डे ये न्यूज़ न्यूज़पेपर में आ चुकी थी। लेडी सू जाकर के दादी माँ को ये न्यूज़ सुना देती है और दादी माँ की तबीयत बिगड़ गई थी।
और ये जान करके क्वीन मदर यानी कि हे योंग बहुत खुश थी। वहीं किंग लीशन की क्लास ले रहे थे, वो उसके ऊपर इल्ज़ाम साफ लगा रहे थे उससे सफाई मांगने की जगह। अब वो लीशन से कहते हैं तुम्हें कुछ कहना है अपनी सफाई में, तो उसकी बहन उसकी सफाई दे रही थी। पर लीशन कहता है मुझे कुछ भी नहीं कहना। पर म्यूंग अभी भी अपने भाई के लिए बोल रही थी, लेकिन राजा उसे भी चुप करा देते हैं और लीशन को भी खूब डांटते हैं। लीशन बाहर निकलता है तो शिनचाई उसका इंतजार कर रही थी। वहीं दूर खड़ा हुआ यूल भी था। शिनचाई लीशन के पीछे जाने लगी थी और लीशन उसको झटक के आगे जाने लगा था। यूल उसके पीछे जाता है और उसे कहता है कि उसे थोड़ी देर अकेला रहने दो। शिनचाई कहती है पर वो बहुत ज़्यादा दुखी है, आज से पहले मैंने उसे इतना दुखी नहीं देखा। यूल बोलता है वो उसका और मिन्यूरी का मैटर है, उसे सॉल्व करने दो, और अगर अभी तुम उसके पीछे गई तो सिर्फ तुम ही हर्ट होगी, क्योंकि वो दूसरों की फीलिंग्स को इस समय नहीं देखेगा। शिनचाई बोलती है अभी तक वो सारी प्रॉब्लम्स में अकेला था, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर वो मुझे हर्ट भी करता है तो मुझे उसके पीछे जाना होगा। वो चली जाती है तो यूल बोलता है तो मेरा क्या, तुम्हें क्यों नहीं दिखता कि मैं भी हर्ट होता हूँ। शिनचाई लीशन के पीछे थी, लेकिन लीशन किसी की नहीं सुनता और कार में बैठ के चला जाता है। तो वही मिन्यूरी कहीं अलग जगह चली गई थी और उसको किसी का कॉल आता है वहीं रहने के लिए। अब आगे प्रिंसेस हेयोंग और क्वीन का आमना सामना होता है। क्वीन प्रिंसेस हेयोंग से बोलती हैं कि कहाँ छुपाया है आपने उस लड़की को। तो प्रिंसेस हेयोंग बोलती हैं कि मुझे खुद नहीं पता कि वो कहाँ गई है। मुस्कुरा के बोलती हैं मैं बहुत जल्द उस लड़की से मिलने वाली हूँ, वो कहीं भी हो मैं उसे ढूंढ लूंगी। अब आगे क्वीन मिन्यूरी से फोन पे कुछ बात करती हैं और क्या करती हैं वो अभी नहीं बताया गया। वहीं दूसरी तरफ अब प्रिंसेस हेयोंग का कनेक्शन नहीं हो पा रहा था मिन्यूरी से। तो वहीं शिनचाई यूल से कह रही थी कि मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ मुसीबत में तुम्हारी मदद ना लेने की, पर मुझसे हो ही नहीं पाता। यूल मुस्कुरा के कहता है कि तुम वो करो जो तुम्हारा दिल कह रहा है। शिनचाई कहती है पहले मुझे मिन्यूरी के लिए बहुत बुरा लग रहा था, लेकिन अब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मिन्यूरी ऐसा क्यों कर रही है लीशन को परेशान करने के लिए। यूल कहता है शायद उसे कुछ ऐसा चाहिए जो उसे मिला नहीं है। शिनचाई बोलती है तो क्या वो किसी को भी ऐसे हर्ट करेगी, क्या उससे ऐसे सब कुछ मिल जाएगा? यूल बोलता है तुम्हें लीशन का दिल चाहिए। शिनचाई बोलती है हाँ चाहिए, लेकिन मैं उसे हर्ट नहीं करूँगी, अगर वो मुझे नहीं देना चाहता तो मुझे ऐसी कोई भी चीज़ नहीं चाहिए। यूल बोलता है क्या तुम उसकी इतनी चिंता करती हो? शिनचाई बोलती है वो हमेशा बहुत ही ज़्यादा कोल्ड हार्टेड बनने की कोशिश करता है मेरे सामने, लेकिन मुझे पता है कि वो दिल का कितना ज़्यादा अच्छा है। ये प्रिंसेस हेयोंग बौखलाने लगी थी क्योंकि उन्हें मिन्यूरी का पता नहीं चल रहा था। दूसरी तरफ लीशन भी कहीं जा रहा था। वो एक होटल में एक रूम के बाहर खड़ा होता है तो उस रूम में मिन्यूरी थी। मिन्यूरी के पास अंदर जाता है तो मिन्यूरी उसे पुरानी यादें याद दिलाने लगी थी। वो कहने लगी थी कि लीशन के जाने के बाद उसे उसकी इंपॉर्टेंस समझ में आ रही है और अब उसे पता है कि लीशन उसे पहले जैसा प्यार नहीं करता, तो वो लीशन के ऊपर बोझ बन के नहीं रहना चाहती। वो उससे माफ़ी भी मांगती है कि उसकी वजह से चीज़ें इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी हैं। वो कहती है कि वो ये चीज़ याद रखेगी कि लीशन और शिनचाई एक कपल है, लेकिन वो दिल से लीशन को कभी भी नहीं निकाल पाएगी। वो लीशन से माफ़ी मांगती है, कहती है उसने ये सारी चीज़ें जानबूझ के नहीं की। लीशन कहता है पर अब चीज़ें बहुत आगे बढ़ चुकी हैं। वो वहाँ से ही चला जाता है। अब लीशन क्लब जाता है अपने दोस्तों के पास। वो वहाँ भी परेशान था। कुछ देर बाद ओके वहाँ आता है और उसके बाद वो सीधे लीशन से सवाल करने लगता है कि मिन्यूरी कहाँ है, उसे तूने कहाँ छुपा के रखा है। लीशन कहता है तमीज़ से बात कर। उसके बाद ओके उससे कह रहा था तो कैसा लगा तुझे दूसरों के दिल का खिलौना बना करके।
मैं मिन्यूरी से पहले मिला था, लेकिन मैंने मिन्यूरी को तेरे लिए छोड़ा क्योंकि मुझे लगा मिन्यूरी तेरे साथ खुश रहेगी, पर तूने क्या किया, तूने मिन्यूरी को हर्ट किया। अभी किसी को खुश नहीं रख सकता क्योंकि तू खुद के बारे में सोचता है। लीशन बोलता है वो क्राउन प्रिंस है, उसके ऊपर कई जिम्मेदारियां और हैं। ओके बोलता है मिन्यूरी उन जिम्मेदारियों में नहीं थी क्या? लीशन बोलता है आज तो तूने मुझे एडवाइस दे दिया है, आइंदा से कोई एडवाइस मत देना क्योंकि ये मत भूल कि मैं क्राउन प्रिंस हूँ। लीशन वहाँ से चला जाता है। अब उसके जाने के बाद उसके दोस्तों के पास आकर के कुछ लोग झगड़ा करने लगते हैं। वहीं लीशन को अकेले दिखाया जाता है तो महल में एक पुलिस वाला आकर के ऑफिसर कॉन्ग से इन्वेस्टिगेशन कर रहा था। शिनचाई बोलती है कि यहाँ क्या चल रहा है, उसे भी जानना है। एक्चुअली में ये इन्वेस्टिगेशन हो रही थी लीशन के दोस्तों के साथ जो मारपीट हुई है उसमें लीशन क्या विटनेस है, इसलिए। शिनचाई आगे बढ़ के इन लोगों के पास पहुंच जाती है। वो इनसे कुछ पूछती, पीछे से लीशन आ जाता है। अब ये लोग यहाँ पे इस बारे में डिस्कशन करने लगे थे तो वहीं दूसरी तरफ प्रिंसेस हेयोंग बोल रही थी कि मिन्यूरी को कहीं किसी ने छुपा लिया है, अभी तो मैंने उसे ढंग से यूज़ भी नहीं किया था। तो यूल बोलता है कि उसके पास पहले से ही बहुत जख्म है, उसे और जख्म मत दीजिए। तो प्रिंसेस हेयोंग बोलती हैं जख्म तो अच्छे होते हैं, वो तो इंसान को और स्ट्रांग बनाते हैं। यूल उसकी मॉम की ऐसी मेंटलिटी से परेशान था। इतनी देर में उसकी मॉम की एक चमची आकर के बताती है कि क्राउन प्रिंस के साथ इन्वेस्टिगेशन हो रही है किसी झगड़े से रिलेटेड, और उसके बाद तो प्रिंसेस हेयोंग की स्माइल देखने वाली थी। उसी तरफ शिनचाई लीशन से कह रही थी कि तुम ऐसे ही कहीं भी चले गए, मेरी कॉल का जवाब नहीं दे रहे थे, मुझे तुम्हारी बहुत टेंशन हो रही थी। लीशन बोलता है तुम जाओ जा करके सो जाओ, लेकिन शिनचाई अभी भी उसके पीछे थी। वो लीशन के रूम में चली जाती है, उसकी फ़ोटो के पास खड़े होकर उससे कहने लगी थी मुझे पता है तुम्हें तुम्हारी प्रॉब्लम्स तुम्हारे तक रखना अच्छा लगता है, पर क्या लाइफ में तुम एक बार मेरे ऊपर विश्वास नहीं कर सकते हो, मुझसे अपनी प्रॉब्लम शेयर नहीं कर सकते हो। शिनचाई गुस्से में थी। लीशन बोलता है मैं थक गया हूँ, तुम भी जाओ जाके सो जाओ। शिनचाई बोलने लगी थी कि मुझे तुम्हारी बहुत चिंता हो रही थी कि तुम पता नहीं कहाँ होगे, क्या कर रहे होगे, तुम सामने से बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग बनने की कोशिश करते हो, पर तुम्हें पता है मुझे इतनी चिंता हो रही थी कि मैं मरते मरते बची हूँ। शिनचाई गुस्से में वहाँ से जाने लगी थी तो लीशन उसे ज़बरदस्ती गले लगा लेता है। उसे इतना टाइट हक करे हुआ था कि शिनचाई का तो दम ही घुटने लगा था। लीशन उसे कहता है मेरे साथ रहना, जब मैं क्राउन प्रिंस ना भी हूँ तब भी। वहीं आगे लीशन का फाइटिंग वाला मैटर सॉल्व हो जाता है और राजा रानी काफ़ी खुश थे क्योंकि लीशन उसमें इन्वॉल्व नहीं था। वहीं नेक्स्ट डे मिन्यूरी को मिलने के लिए बुलाया था महल में। रानी उससे मिलने के लिए आती हैं। अब रानी उससे कहती हैं मुझे तुम्हारे ऊपर बहुत गर्व हुआ जब मुझे पता चला तुमने क्राउन प्रिंस को मना करके डांसिंग में अपना करियर चूज़ किया। रानी घुमा फिरा के उससे ये कह रही थी कि अब क्राउन प्रिंस शादीशुदा हैं। वो उससे कह रही थी कि वो उसकी आगे की पढ़ाई का पूरा खर्चा उठाएंगी, लेकिन अब उसे अपनी पढ़ाई के ऊपर ही ध्यान देना है। वो मिन्यूरी से कहती हैं क्राउन प्रिंस आगे चल के किंग बनेंगे, तुम समझ सकती हो मैं तुमसे क्या कहना चाह रही हूँ। अब मिन्यूरी भी वहाँ से बाहर आ जाती है और उसे अच्छे तरीके से समझा दिया था रानी ने। मिन्यूरी आगे जाती है तो उसे क्राउन प्रिंसेस मिलती हैं। शिनचाई मिन्यूरी को देख के यहाँ पे हैरान थी। ये दोनों आपस में बैठ के अब बात करती हैं। शिनचाई मिन्यूरी से बोलती है क्या वो ठीक है? मिन्यूरी उससे बोलती है कि वो लीशन को हमेशा अपने दिल में रखेगी, लीशन जब भी वापस आना चाहेगा वो उसे एक्सेप्ट कर लेगी। उसके बाद वो शिनचाई से कहती है हमने एक दूसरे को इतना ज़्यादा हर्ट किया है कि अब हम दोनों आपस में दोस्त बन के नहीं रह सकते, लेकिन मुझे पता है तुम एक बहुत अच्छी इंसान हो। शिनचाई कहती है उसके लिए भी ये ईजी नहीं है।
मिन्यूरी बोलती है, प्लीज़ लीशन को अपने से दूर कभी मत जाने देना। मिन्यूरी अब वहाँ से जाने लगी थी। शिनचाई कहती है, चाहे तो पीती जाओ, पर मिन्यूरी चली जाती है। वहीं अब आगे इन तीनों सास बहुओं को बैठे हुए दिखाया जाता है। यहाँ पे प्रिंसेस हेयोंग क्राउन प्रिंस की बुराई कर रही थी, तो यहाँ पे क्वीन माफ़ी मांग रही थी कि उन्होंने क्राउन प्रिंस को इतने ज़्यादा मैनर्स ही नहीं सिखाए। ऊपर से लेडी सू भी दो मिर्ची लगा देती हैं कि महल में बातें हो रही हैं कि क्राउन प्रिंस क्राउन प्रिंस बनने के लायक भी हैं या नहीं है। दादी माँ बोलती हैं, कोई भला कितना भी कुछ बोलता रहे, लीशन ही क्राउन प्रिंस बनने के लायक है, बल्कि मेरी नज़र में तो सिर्फ वो ही लायक है। यहाँ पे दादी माँ लीशन के फुल सपोर्ट में थी और ये देख करके क्वीन तो खुश थी, पर हेयोंग का तो खून जल रहा था। बाहर जाते हुए हेयोंग क्वीन से बोलती है, तुम तो बहुत ज़्यादा फास्ट निकली मिन्यूरी का मैटर सॉल्व करने में। क्वीन बोलती हैं, मैं लीशन की माँ हूँ, इतना तो करूँगी। वहीं अब आगे किंग यूल को बुला करके उसे भी एक ऑफिसर असाइन कर देते हैं, ऑफिसर किम, और अब ऑफिसर किम यूल के साथ काम करेंगे। वहीं हेयोंग फिर से पहुंच जाती है मिन्यूरी के कान भरने के लिए, लेकिन इस बार मिन्यूरी इसकी बातों में नहीं आती है और वो साफ साफ इसे मना कर देती है। अब आगे मिन्यूरी क्वीन के अटेंडेंट की निगरानी में रिपोर्टर को इंटरव्यू दे रही थी। वो बता देती है कि लीशन ने उसे पहले प्रपोज किया था, पर उसी ने लीशन को रिजेक्ट किया था, तो इसमें लीशन की गलती कोई नहीं है। और हाँ, उसे भी कोई रिग्रेट नहीं है लीशन की ज़िंदगी में ना होने का। तो शायद मिन्यूरी वाली न्यूज़ अभी के लिए यहीं क्लोज होती है। वहीं अब नेक्स्ट डे दिखाया जाता है लीशन शिनचाई को उसकी नई कार चलाना सिखा रहा था कि ऑब्वियसली शिनचाई से ढंग से नहीं चल रही थी। लीशन कहता है, तुम क्या मुझे जानबूझ के मारना चाहती हो? शिनचाई कहती है, नहीं नहीं, वो तो सीख रही है। लीशन कहता है, चलो एक और बार ट्राई करते हैं, पर दोबारा से वही होता है। शिनचाई से कार बिल्कुल नहीं चल रही थी, वो तो आउट ऑफ कंट्रोल ही चला रही थी। वहीं दूसरी तरफ दिखाया जाता है यूल अब सिंसियरली काम करने लगा था। तो वहीं आज यूल का बर्थडे था। रानी उससे माफ़ी मांग रही थी कि वो यूल का बर्थडे भूल गई। यूल कहता है, कोई बात नहीं, जब मैं बाहर रहता था तो कई बार तो मेरा बर्थडे खुद मैं भी भूल जाता था। ये सुनकर के किसी को भी अच्छा नहीं लग रहा था। दादी माँ भी यूल से माफ़ी मांगती हैं और उससे कहती हैं, तुम बताओ तुम्हें क्या गिफ्ट चाहिए? तो यूल बोलता है कि उसे अपने दोस्तों के साथ पार्टी करनी है। वो दो दिन के लिए अपने दोस्तों के साथ बाहर जाना चाहता है और चाहता है क्राउन प्रिंस और क्राउन प्रिंसेस भी उसके साथ चलें। शिनचाई तो सुनते ही खुश हो जाती है, पर लीशन खुश नहीं था। रानी थोड़ा सा हेजिटेट होने लगती है। वो उसे कहती है, तुम महल में ही क्यों नहीं पार्टी कर लेते हो? यूल बोलता है, एक्चुअली उसका ग्रेजुएशन का प्रोजेक्ट भी है, उसमें उसे बाहर जाना है, तो वो उसे ऐसे यूज़ करेगा। म्यूंग बोलती है, इसमें कोई बुराई नहीं है। वो दादी माँ से कहती है, यूल जा सकता है ना? दादी माँ हाँ बोल देती हैं। रानी क्राउन प्रिंस और क्राउन प्रिंसेस से कहती हैं, देखो वैसे तुम्हारे ऊपर मुझे ट्रस्ट है, पर अब दोबारा कोई स्कैंडल क्रिएट करके मत आना। यूल भी कहता है वो इस बात का ध्यान रखेगा। यूल शिनचाई को देख के मुस्कुराता है, शिनचाई लीशन को देख के, और लीशन के चेहरे पे हंसी नाम की चीज़ नहीं थी। बस इसी के साथ हमारे ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। नेक्स्ट पार्ट में अब ये सारे लोग बाहर जाने वाले हैं तो धमाके तो होंगे। तो अब आगे की कहानी जानने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक के बिना मत जाना। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।